अमरोहा के विधानसभा धनौरा और गांव का नाम मुकारमपुर है। और इससे पहले भी हम एक बाइट ले चुके हैं, पब्लिक की राय जान चुके हैं कि 2022 में जनता का क्या मूड है, किसकी सरकार देखना चाहती है। इसी विषय में हमारे साथ बहुत सारे लोग हैं, हम दिखाना चाहेंगे, कैमरामैन से कहेंगे कि इधर से ये दिखाना शुरू करें कि आ, सारे लोग इकट्ठे हुए हैं। हम डॉक्टर साहब के यहाँ हैं और डॉक्टर साहब के यहाँ सारे लोग आए हुए हैं, बैठे हुए हैं। इसमें युवा भी हैं और बुजुर्ग भी हैं। जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले शुरू करते हैं डॉक्टर साहब से। 2022 का चुनाव आने वाला है, आ, इसमें आप किसकी सरकार देखना चाहते हैं?
हम्म। इसमें तो ज़्यादातर हमारे यहाँ तो बसपा को चाहते हैं।
अच्छा, बसपा।
जी।
आपकी नज़र में बसपा की सरकार आनी चाहिए।
जी जी।
और बीजेपी का जो कार्यकाल रहा है, इन कार्यकाल में आपको कैसा लगा ये?
कार्यकाल तो सरकार तो अच्छी है, लेकिन जो विधायक यहाँ के बने हुए हैं वो जो है ये कहते हैं कि मतलब जाटव समाज ने वोट ही नहीं दिया।
नहीं, विधायक की बात अलग है। ये जो बीजेपी सरकार रही है, इनका कार्यकाल रहा है पाँच वर्षों का, अभी पूरा नहीं हुआ है, लेकिन इन दिनों आपने क्या महसूस किया?
जी। हम्म।
जो सरकारी योजनाएं थी, सरकारी योजनाओं का लाभ आपको मिला?
ना, योजना तो काफ़ी निकालते हैं लेकिन समाज तक पहुँच नहीं पाती।
योजनाओं का लाभ सिर्फ आपको नहीं मिला या फिर गांव में किसी को नहीं मिला? विधायक की ये गलती है या फिर किसकी गलती आप देना चाहेंगे?
अब इस बात को कह नहीं सकते सरकार की ढील है। और ये ये मानिए कि जो उज्ज्वल योजना चल रही थी गैस वाली, तो उसमें एक ऐसा हुआ है कि जो महिलाओं के लिए दिया गया हो और जिनके पास महिलाएं नहीं हैं और बच्चे हैं तो उन्हें गैस ही नहीं दिया गया।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, कहने का मतलब है कि कुछ लोगों को गैस की सुविधा मिली जो उज्ज्वल योजना है, और कुछ लोगों को नहीं मिली, ऐसा है।
हाँ। नहीं मिली।
और बाकी का जो कार्य है, आपको इतने कार्यों में से आपको कौन सा कार्य बीजेपी का बहुत अच्छा लगा है?
जी जी।
योजनाएं तो कई सारी आई, उन योजनाओं में या फिर जो कार्य हुआ है कौन सा अच्छा लगा?
जी।
सबसे अच्छा कार्य आपको कौन सा लगा बताइए।
कार्य हमें अच्छा लग रहा है जो हमारे यहाँ से जो प्रयागराज से जो ये हाईवे निकल गया है, ये काम अच्छा लगा।
अच्छा, प्रयागराज एक काम अच्छा लगा, हाईवे से आपको क्या लाभ मिला?
हाल से हमारा बैकवर्ड क्षेत्र है, जो अगर ये हाईवे निकल जाएगा तो उससे बहुत सुविधा हो जाएगी।
चलिए, इनकी राय जान ली हमने। सर हमारे साथ ये दिल्ली से हैं, लेकिन इनकी भी थोड़ी राय जानेंगे कि ये किसकी सरकार देखना पसंद करेंगे।
एक्चुअल में उत्तर प्रदेश में तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि बीजे बीएसपी के शासनकाल में सबसे अच्छा प्रशासनिक व्यवस्था रहा, बदमाशी पर हर तरह के क्राइम पर अंकुश रहा और हम चाहेंगे कि उत्तर प्रदेश में बीएसपी की सरकार पूरे समर्थन के साथ बने।
हम्म। हम्म। अच्छा, जो दिल्ली की सरकार है, क्या आप दिल्ली की सरकार से संतुष्ट हैं?
दिल्ली की सरकार का आपका अगर देखा जाए तो आपने जो संविधान में निचले तबके के मौलिक अधिकार हैं उन पर काफ़ी अच्छा काम किया गया है और हम चाहेंगे कि आपकी सरकार दिल्ली में बनी रहे।
हम्म। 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 आपकी सरकार तो आपकी उत्तर प्रदेश में भी चुनाव लड़ने वाली है।
नहीं, अभी वो तो केवल एक राजनीतिक स्टंट है और वो उनका अधिकार भी है कि
हाँ। नहीं, जगह जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया जा रहा है आपका।
वो एक अलग बात है, लेकिन यूपी में बीएसपी की सरकार ही सर्वे सर्वा होगी।
चलिए, धन्यवाद। ये आ, क्या मूड है लोगों का कि आप क्या कहना चाहेंगे, किसकी सरकार आनी चाहिए? आप बताएं, आप बता, अपनी राय बताएं, आप किसकी सरकार
आगे हो
अरे इस बार में बता किसकी आनी चाहिए और क्या।
आनी चाहिए?
हमारे तो बहन मायावती की सरकार ही कामयाब देती है। पुल दिया एक पहली वाली सरकार में पुल दिया, फिर दूसरी सरकार आई तो सड़क दी, फिर मकान दिया।
अच्छा,
महिलाओं का जो है बहुत अच्छा मान सम्मान रखा।
किस किस सरकार में?
बहुजन सरकार मायावती।
अच्छा, बीएसपी की। चलिए, धन्यवाद।
बी एस पी की चाहिए सर।
अच्छा, बीएसपी की सरकार की क्यों, बीजेपी का क्यों नहीं अच्छा लगा आपको?
बी एस पी ने उसने जब
बीजेपी में तो बहुत सारी योजनाएं आई,
हमारे पास कोई योजना नहीं।
आपके पास योजना नहीं आई?
ना
आपको वृद्धा पेंशन मिलता है कि नहीं?
ना मिल, नहीं मिलता।
तो फिर तो ये ग्राम प्रधान की बदमाशी है, वो नहीं देते हैं। आप बीजेपी को कैसे गलत ठहरा सकते हैं?
हाँ। अभी हमारा तो राशन कार्ड भी कट गया।
राशन कार्ड भी कट गया आपका, तो आपने इसके लिए तो अपने प्रधान से संपर्क करना चाहिए, इसमें बीजेपी की गलती कैसे दे सकते हैं आप?
बच्चों के नाम नहीं जुड़ते। कई बार अप्लाई करा दिया।
अच्छा, नहीं हुआ।
हाँ हाँ।
चलिए, को क्या लगता है कि अब की बीजेपी को ये जो किसान आंदोलन रहा है सबसे बड़ा तो ये भी है, किसान आंदोलन अभी तक जारी है, और क्या इसका असर चुनाव में पड़ने वाला है?
देखिए, हमारे यहाँ जब बसपा सरकार हुई, बनी, जब ही हमारे यहाँ खुशहालता मिली।
जी। जी। जी।
और उस सरकारों से पहले हमारे यहाँ एक नदी पड़ती थी, वहाँ पर का कोई निर्माण या सड़क का कोई निर्माण नहीं हुआ। बसपा सरकार से हमारे क्षेत्र को खुशहालता मिली, जो आज सरकार के जो कार्यकर्ता प्रशासन है, जो आज तक गंगा के ढांग तक भी चले आते हैं, ये बीएसपी की ही देन है। बीएसपी के अलावा हमारे यहाँ कोई भी निस्तारा अभी तक नहीं हुआ। फिर सरकार में कोई इन सरकारों में जान नहीं है, कर्मचारी अपनी मनमानी करते हैं, पुलिस अपनी मनमानी कर रही है। किसी भी सरकार में ये नहीं है कि बीएसपी की सरकार में अधिकारी भी सख्त खड़ा रहता है और सभी का ध्यान दिया जाता है।
बीजेपी में आपको कोई कार्य ऐसा नहीं लगा जो अच्छा रहा?
बीजेपी सरकार में हमें तो कोई कार्य अच्छा नहीं लगा, क्योंकि झूठ बोलते ही थे कि वादा करते हैं, भर्ती भी निकालते हैं, फार्म वो अप्लाई कराते हैं, फिर भर्ती निरस्त कर देते हैं। अभी अभी एक भर्ती और आंगन आंगनबाड़ी की सरकारों की गलती मानने की जो जो भर्ती रद्द निकालने का काम वो कर रही हैं तो रद्द करने का काम भी वो कर रही हैं, तो हम कैसे मान लें कि बीजेपी सरकार हमारा काम बढ़िया कर रही है।
तो अब आप बीएसपी को पसंद करते हैं?
और बीएसपी को पसंद करते हैं।
चलिए धन्यवाद। एक और लोग क्या सारे लोग यहाँ पे हैं, सबसे जानने की कोशिश करेंगे। आप किसकी सरकार देखना पसंद करेंगे?
सरकार तो बीएसपी की ठीक है।
आप करते क्या हैं?
जी मैं किसानी भी करता हूँ मजदूरी भी करता हूँ।
अच्छा, किसानी करते हैं, तो जो किसानी का आ, आपका क्या इसमें है कि आप किसान आंदोलन में भाग लिए थे?
किस जी किसान आंदोलन में भाग नहीं लिए थे कहीं पहुँच नहीं पाए थे।
हम्म।
पर ये जो इसकी सरकार में है तो रखवाली बहुत ज़्यादा है खेतों की।
तो आपको क्या लगता है कि किसान अब की बार किसको पसंद करना चाहेंगे? कि सारे किसान किसको पसंद करना चाहेंगे? क्या किसान आंदोलन अब की जो इलेक्शन है उसमें भारी पड़ेगा, कोई असर पड़ने वाला है उसका?
बीएसपी की सरकार बननी चाहिए आपके।
आप बीएसपी किसानों के हित में काम करती है?
हम्म किसानों के हित में और सरकारी कर्मचारी भी टाइम से पहले और अच्छा काम करते हैं।
जब बीएसपी का कार्यकाल रहा तो किसानों के लिए क्या अच्छा किया?
बीएसपी का।
हम्म।
कोई भी किसी भी आदमी कोई गया मजबूरन हर किसी काम होया है और सरकारी अधिकारी ने सुनवाई करी है। ये इस सरकार में योगी जी की सरकार में कोई सुनवाई नहीं करता और टाल देते हैं।
मतलब आप कहना चाहेंगे कि प्रशासन जो है ये लापरवाही करता है?
जी लापरवाही करते हैं। पुलिस प्रशासन क्या हर एक अधिकारी लापरवाही करते हैं।
चलिए धन्यवाद। जैसा कि हम पहले ही बता चुके हैं, आप सबको पता है कि युवा देश का भविष्य होता है, युवा तय करेगा कि युवा पीढ़ी, युवा जनरेशन किसकी ओर पलटेंगे, किसकी ओर ये किसका सपोर्ट करने वाले हैं। जी भैया, किसका सपोर्ट करेंगे आप?
चंद्रशेखर रावण का।
अच्छा, युवा पार्टी जो आज़ाद समाज पार्टी है, इसका हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं, जो दूसरे युवा थे, और इनका भी कहना है चंद्रशेखर का ये सपोर्ट करेंगे। तो चंद्रशेखर का क्या आपको अच्छा लगता है जो आप उसका सपोर्ट करना चाहेंगे?
गरीब लोगों के साथ बहनों के सम्मान में सबसे पहले आते हैं उतर के और उन्हें इंसाफ दिलाने का काम करते हैं।
हम्म। तो ये तो फिर जो उनका संगठन था भीम आर्मी थी, उसमें ये ज़्यादा अच्छा करते थे, लेकिन जब से ये आ, स, ये पार्टी बना लिए हैं तब से ये चीज़ें बहुत ज़्यादा नहीं दिखने को मिलती हैं। फिर क्या कहेंगे आप?
संगठन
वो ये आप आ, मैं आपको बता दूं, आप पार्टी का सपोर्ट करते हैं या भीम आर्मी का करते हैं?
हम भीम आर्मी का भी करते हैं, पार्टी का भी करते हैं, ज़रूरत पड़ेगी तो फिर पार्टी का भी करेंगे।
जैसे आपने कहा कि जो बहन बेटियों के साथ होता है, कोई भी किसी के किसी के साथ अत्याचार होता है तो सबसे पहले भीम आर्मी खड़ी होती है। और बहुत सारे ऐसे लोग, मुझे जहाँ तक मैंने देखा है उसमें फोर्टी परसेंट लोग ऐसे हैं जो भीम आर्मी का सपोर्ट करते हैं, सिक्सटी परसेंट लोग आज़ाद समाज पार्टी का करते हैं, चालीस परसेंट लोग बाइकाट हैं इससे। तो आप क्या कहेंगे, पार्टी को ज़्यादा समर्थन देंगे या आप संगठन को?
नहीं धीरे धीरे पार्टी भी खड़ी हो रही है।
तो हाँ बताएं।
अब धीरे धीरे पार्टी भी खड़ी हो रही है, लोग जुड़ते जा रहे हैं। अभी ज़्यादा समय नहीं हुआ, समय आते आते सब पार्टी मतलब पूरी भर जाएगी पार्टी।
आ, ये भी आ, सुनने को मिल रहा है कि युवाओं को ये भटका रहे हैं चंद्रशेखर, तो इस पे आप क्या कहेंगे, आप भटक रहे हैं?
आने वो भटक, अगर वो भटकाते तो इतनी बार जेल थोड़ी जाते।
लेकिन उनके साथ साथ युवा भी जो उन जो पढ़ाई कर रहे तो जो तैयारी कर रहे होते वो भी जेल चले जाते, जिससे उनका करियर बर्बाद हो जाता है। फिर क्या कहेंगे आप इस पे?
करियर तो हमारे जब समाज पे इतने अत्याचार होते हैं तो किसी ना किसी को कुर्बानी तो देनी पड़ेगी ना।
तो कुर्बानी के क्या लगता है, कुर्बानी देने से ये आपके अधिकार मिल जाएंगे? जब आप जेल में जाएंगे आपका करियर खराब हो जाएगा, फिर तो और भी दिक्कतें आएंगी।
दिक्कतें आएंगी, सभी सभी लोगों को थोड़ी आती हैं दिक्कत, सभी लोग थोड़ी लड़ते हैं उनमें जाके, गिने चुने लोग लड़ते हैं।
चलिए धन्यवाद। कुछ युवा आज़ाद समाज पार्टी का सपोर्ट करते हैं और कुछ युवा बीएसपी का। एएसपी और बीएसपी, क्या वजह है, आप किसको पसंद करना चाहेंगे?
हम तो बहन जी को पसंद करना चाहेंगे।
आ, क्यों बहन जी का क्या आपको अच्छा लगता है कि बहन जी की सरकार आनी चाहिए?
उनकी सरकार तड़कती फड़कती है, निर्णय एकदम होता है और जो है जो गरीब जो लोग हैं सताए नहीं जाते वो अत्याचार
उनकी अपेक्षा तो उनकी अपेक्षा तो एसपी कर रही, आज़ाद समाज पार्टी चंद्रशेखर जी ऐसा कर रहे हैं, तो आप उनको क्यों नहीं पसंद करते हैं?
अरे करते हैं सब अपनी अपनी पार्टी को, कौन नहीं करता, सभी करते हैं अपनी अपनी पार्टी को सपोर्ट, सब अच्छा बताते हैं अपनी अपनी पार्टी को, लेकिन हमें तो बहन जी की सरकार ही अच्छी लगती है।
चलिए धन्यवाद। जी भैया, आप क्या कहना चाहेंगे?
हमें भी बहन जी की सरकार अच्छी लगती है।
आज़ाद समाज पार्टी की ओर तो सारे युवा कन्वर्ट हो रहे हैं, आप क्यों नहीं हो रहे हैं?
क्योंकि वो यही है भीम, वो भीम आर्मी के लिए हम बहन जी की ओर से शुरू से ही।
अच्छा, आप भीम आर्मी का सपोर्ट करते हैं, लेकिन पार्टी का सपोर्ट आप केवल बीएसपी का करेंगे?
नहीं हाँ जी।
बीएसपी का क्यों करना चाहेंगे?
क्योंकि वो हमारी शुरू से सरकार है ना, बहन जी हमारी शुरू से सरकार रही है, तो इसलिए उनको ही करना पड़ेगा हमें तो।
अच्छा अच्छा, चलिए, इन इन सभी का कहना है, कुछ युवा हैं जो एएसपी का करते हैं और कुछ बीएसपी का करते हैं। कुछ तो इसलिए करते हैं क्योंकि उनकी राष्ट्रीय पार्टी जो है वो सिर्फ और सिर्फ बीएसपी की है, क्योंकि मान्यवर साहब उसके लिए संघर्ष किए और वो उन्होंने अपनी पार्टी खड़ी की और बहन जी का भी काफ़ी संघर्ष रहा। तो और कुछ लोग जो युवा हैं वो कन्वर्ट हो रहे हैं, भीम आर्मी का काम अच्छा होता है, अब भीम आर्मी ने अपना पार्टी बना लिया है और उस पर उसकी तरफ भी लोग कन्वर्ट हो रहे हैं।
Janvad Times की सभी खबरों को लगातार देखने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।